ओपनयाई में हलचल मच गई है जहां सैम अल्टमैन जिन्होंने टेक इंडस्ट्री को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरीए नया आयाम दिया था, उन्हें कमपनी के बोर्ड ने निकाल दिया है. बोर्ड ने एक ब्लॉग पोस्ट में बताया कि सैम अल्टमैन के साथ उनके संचालन में स्थिर्ता की कमी को देखते हुए इस फैसले पर पहुँचा. इसके बाद ओप नयाई में तब्दीलियों की लहर शुरू हो गई, जिसमें मीरा मुराती को कमपनी के अंतरिम मुख्य कार्यकारी अधिकारी नामित किया गया. उसके बाद कमपनी के राष्ट्रिय अध्यक्ष ग्रेग ब्रॉक मैन ने अपना इस्तीफा दिया. कमपनी ने कहा, बोर्ड का यह निर्णय सैम ओल्ट्मैन के इस्तीफे के पीछे एक सोची समझी प्रक्रिया के बाद आया, जिसमें यह निशकर्शित हुआ कि वह बोर्ड के साथ नियमित रूप से सपष्ट नहीं रहे, जिससे उसकी क्षमता पर बोर्ड को विश्वास नह एक टेक्नोलजी नेता, जो माइक्रोसॉफ्ट से बिलियन डॉलर की निधियों के साथ वित्पोशित है, जिसे गूगल और मेटा, फेस्बुक की मात्रिका कमपनी के द्वारा इर्श्या की जाती है, इससे पहले वह कम्प्यूटर के आइकॉनिक उत्कृष्टता के रूप में सामने आए और कांग्रेस के सामने साक्षात कार दिया, उन्होंने तकनीकी विकास के लिए AI की बड़ी भूमी का निभाई और उसमें सामान्य उत्साह भरा, इस संदिग्ध स्थिती में कमपनी के भविष्चे को लेकर अभी तक कुछ स्पष्ट नहीं है, यह सब कुछ एक बड़े स्तर पर टेकनोलोजी उद्यमियों के लिए एक बड़ा जटका है, और इससे आगे कैसा आएगा, यह देखने योग्य है